नमस्कार, मैं हूं एस्ट्रो वास्तु एक्सपर्ट Savvy Singh और आपके राशिफल के साथ आज हम फिर से हाजिर हैं। 30 अक्टूबर 2024 वेंसडे यानी कि बुधवार का दिन हर राशि वालों के लिए क्या कुछ खास लेकर आ रहा है, आज की वीडियो में हम उसी की बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हर वो व्यक्ति जो आज के दिन अपना जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहा है, वो wish you all a very very happy birthday. 30 अंक एक बहुत ही स्पेशल अंक माना गया है क्योंकि जीरो की एक बहुत ही खास वैल्यू मानी जाती है एज पर न्यूमरोलॉजी। जब भी जीरो किसी भी अंक के साथ जुड़ जाता है तो वो उसकी एनर्जी को टेन फोल्ड्स बढ़ा देता है। और 30 अंक की जब हम बात करते हैं तो आपका मूलांक बनता है अंक तीन, जो कि बृहस्पति का अंक माना गया है। बृहस्पति आपके धन के कारक माने जाते हैं, आपकी नॉलेज, आपके ज्ञान के कारक माने जाते हैं, आपके व्यवसाय को बूस्ट करने के कारक माने जाते हैं, क्योंकि बृहस्पति को एक्सपेंशन और ग्रोथ के साथ हमेशा जोड़ा जाता है। ऐसे में वो व्यक्ति जो 30 तारीख को पैदा होते हैं, इनके पास बृहस्पति की विशेष कृपा जो होती है वो प्राप्त होती है। तीन अंक से प्रभावित व्यक्ति हमेशा बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल और इंटेलिजेंट माइंड के होते हैं। इन लोगों को कम्युनिकेट करना, दूसरों के साथ बातचीत करना, नई नई चीज़ों को सीखना, नई नई चीज़ों में रुचि रखना, इस तरीके की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो अक्सर तीन अंक से प्रभावित व्यक्ति में झलकती हैं। अब अपनी एनर्जीज को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए और इसी के साथ क्योंकि आपका जन्मदिन है, आपके लिए ये स्पेसिफिक दिन बहुत ही खास विशेष मान्यता रखता है आपके जीवन में, इसीलिए आज के दिन हर व्यक्ति जो अपना जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहा है, आपका एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फॉर्म होता है यूनिवर्स के साथ, और इस कनेक्शन को अपनी लाइफ में पूरी तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, अपनी इनर मोस्ट डिजायर और मैनिफेस्टेशन को आज के दिन आप कैसे पूरा कर सकते हैं। आपको कौन सी रेमेडी करनी चाहिए? आपको एक शहद की बॉटल लेनी है और एक वाइट पीस ऑफ पेपर लेना है। उस वाइट पीस ऑफ पेपर में लाल रंग के पेन से आपकी जो भी डिज़ायर है आपको उसको लिखना है और उसके बाद उसे फोल्ड करके इस शहद की डिब्बी में डाल देना है। थोड़ी सी इस शहद की डिब्बी को बंद करने से पहले आपको थोड़ा सा शहद इसमें से चख लेना है और उसके बाद इस बॉटल को क्लोज करके आपको अपने घर की साउथ ईस्ट की दिशा में, यानी कि आग्नेय कोण की जो दिशा है, वहां पे रखना चाहिए। उसके बाद आपको 40 डेज तक कंटिन्यूसली उस बॉटल के सामने बैठ के आपकी जो भी मैनिफेस्टेशन है उसको रिएटरेट करना चाहिए, उसे दोहराना चाहिए। 40 दिन बाद इस बॉटल को आपको किसी भी बहते हुए पानी में प्रवाह कर देना है। इस रेमेडी को अगर आप करते हैं तो आपकी जो भी इनर मोस्ट डिजायर होती है, आपकी जो भी मैनिफेस्टेशन होती है, जो भी आपकी इच्छा होती है कि आपकी पूरी हो जाए बहुत जल्दी से जल्दी, वो इच्छा बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। तो ये हमारे लिए आपकी तरफ, आपके लिए हमारी तरफ से एक छोटा सा बर्थडे गिफ्ट था, एक छोटा सा बर्थडे टिप था, जिसे करके आप अपने जीवन की एनर्जीज को और अपने अंक और अपने प्लैनेट्स की एनर्जीज को और ज़्यादा मजबूत भी कर सकते हैं और इसी के साथ साथ अपनी कोई खास इनर मोस्ट डिज़ायर को बहुत जल्दी से पूरा भी करवा सकते हैं।
इसी के साथ हम हमेशा आपको बताते हैं एक स्पेशल रेमेडी जो आपके जीवन में बहुत सारा परिवर्तन और शुभ परिवर्तन जो है वो लेकर आ सकता है। और कोई खास प्रॉब्लम से अगर आप टाइम एंड अगेन गुजरते हैं, जूझते हैं, उससे कैसे आप ओवरकम कर सकते हैं, उसके लिए कौन सी एक खास रेमेडी जो है वो आपको ज़रूर करनी चाहिए। दिवाली का पर्व पास आ गया है और दिवाली का मतलब होता है अपने घर में बहुत सारे धन का आगमन होना। तो ऐसे में अपने घर पे दिवाली के पर्व पे अगर आप चाहते हैं कि ढेर सारा माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिले, तो ऐसे में कौन सी एक खास रेमेडी है जो आपको ज़रूर करनी चाहिए। धन संपत्ति को अपने घर में आकर्षित करने के लिए और माँ लक्ष्मी को अपने घर में बुलाने के लिए कौन सी एक खास रेमेडी है जो आपको करनी चाहिए, आज की वीडियो में हम आपको वो भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले मेष से मीन राशि के लिए क्या कुछ खास रहने वाला है, सबसे पहले वो जान लेते हैं। मेष राशि की हम सबसे पहले बात करते हैं, एरीज की हम सबसे पहले बात करते हैं। कोर्ट कचहरी में चल रहे केस खत्म हो सकते हैं या फिर कोई रिलीफ जो है आपको आज के दिन उससे रिलेटेड जरूर मिल सकता है। अचानक धन लाभ होने के शुभ योग नजर आते हैं। जीवन साथी की सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखने का आपको प्रयास करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है दो, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है ग्रे कलर। वृषभ राशि की बात करते हैं, टॉरस की बात करते हैं। व्यवसाय आज के दिन आपका काफी ज्यादा बूस्ट होता हुआ नजर आता है और इसी के साथ साथ व्यवसाय तो बूस्ट होगा ही, लेकिन उसका कुछ इम्पैक्ट जो है वो आपकी फिजिकल हेल्थ पे आएगा, यानी कि एक्सर्शन आपकी जो है वो आज के दिन थोड़ी बढ़ सकती है। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है तीन, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है लाल यानी कि रेड कलर। मिथुन राशि की बात करते हैं, जेमिनाई की बात करते हैं। घर में थोड़ा सा तनाव की जो परिस्थितियां हैं वो बनती हुई नजर आती हैं। नई प्लानिंग अगर आप करने की सोच रहे हैं, कोई नई योजना अगर आप बना रहे हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा सफल आपके लिए साबित हो सकती है। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है पाँच, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है हरा यानी कि ग्रीन कलर। कर्क राशि की बात करते हैं, कैंसेरियंस की बात करते हैं। जल्दबाजी में लिए गए निर्णय आज के दिन आपको थोड़ा सा परेशानी में डाल सकते हैं, तो जल्दबाजी के निर्णय आपको नहीं लेने का प्रयास करना है आज के दिन। नए रोजगार की अगर तलाश चल रही थी आपको, आप नई जॉब अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे थे, तो उस क्षेत्र में कोई अच्छी आ, आपको जो न्यूज़ है वो आज के दिन ज़रूर मिल सकती है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा छः, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा जामुनी। सिंह राशि की बात करते हैं, लियो की बात करते हैं। आज के दिन हो सकता है कि आपका जो पैसा है वो व्यर्थ में खर्च हो रहा है और आपको पता भी चल रहा है कि आपका पैसा व्यर्थ में खर्च हो रहा है, लेकिन आपके पास कोई ऐसा सोर्स है, आपको कोई ऐसा तरीका ही नहीं मिल पा रहा कि आप अपने एक्सपेंडिचर को कंट्रोल करें। लेकिन अगर सोच समझ के आप थोड़ा सा चार्ट आउट करेंगे कि कहाँ पे कितना पैसा आपको खर्च करना चाहिए, उसको फॉलो करने का प्रयास करेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा बेटर जो है वो ये समय हो जाएगा। लाभ के शुभ अवसर जो है वो आज के दिन आपको प्राप्त हो सकते हैं। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है चार, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है गुलाबी यानी कि पिंक कलर। कन्या राशि की बात करते हैं, वर्गो की बात करते हैं। आज के दिन आपके कॉन्फिडेंस में भी वृद्धि होने वाली है और इसी के साथ आसपास के जो आपके लोग हैं वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा सम्मान देते हुए नजर आएंगे। आपको आज के दिन स्पेसिफिकली कोई खुशखबरी जो है वो मिल सकती है, लेकिन थोड़ी सी हेल्थ में इश्यूज जो हैं वो आपको फेस करने पड़ सकते हैं आज के दिन। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है दो, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है सिल्वर कलर। तुला राशि की बात करते हैं, लिब्रा की बात करते हैं। आज के दिन लेन देन अगर कर रहे हैं पैसों का या किसी भी सामान का तो थोड़ा सा सावधानी से करने का प्रयास कीजिएगा। कोई अच्छे शुभ समाचार की प्राप्ति आज के दिन आपको हो सकती है। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है तीन और शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है नीला कलर। वृश्चिक राशि की बात करते हैं, स्कॉर्पियो की बात करते हैं। विदेश जाने के अच्छे पूरे योग जो हैं वो बनते हुए नजर आ रहे हैं। थोड़ा सा प्रयास अगर अधिक बढ़ा देंगे अपने जीवन में तो लाभ आपको अवश्य मिलता हुआ नजर आ रहा है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा एक, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा क्रीम कलर। धनु राशि की बात करते हैं, सैजिटेरियस की बात करते हैं। धन मिलने के प्रबल योग जो है वो नजर आ रहे हैं। वाणी पर अपने थोड़े से नियंत्रण रखने का आपको इस समय के दौरान प्रयास करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है एक, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है ब्राउन कलर। मकर राशि की बात कर लेते हैं, केप्रिकॉन की बात कर लेते हैं। रुके हुए काम आज के दिन आपके पूरे हो सकते हैं। इसी के साथ घर में झगड़े जो थे वो अगर बहुत टाइम से चल रहे हैं तो उसमें भी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा एक अपना जो माइंडसेट है इसके बारे में थोड़ा सा उसमें परिवर्तन लाना पड़ेगा। आपको बीइंग द बिगर पर्सन आपको प्रयास करना पड़ेगा कि आप खुद आगे बढ़ के एक ऐसा इनिशिएटिव लें जिससे ये झगड़े जो हैं जिस लूप में आप लोग फंस गए हैं वो कहीं ना कहीं सुलझ जाएं और आपको थोड़ा सा विनम्रता से प्रयास करना चाहिए कि इस रिलेशनशिप्स को, इन आपसी मतभेदों को कैसे ख़त्म किया जाए और रिलेशनशिप्स में कैसे मजबूती लाई जाए। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है तीन, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है मैरून या फिर लाल रंग। कुंभ राशि की बात करते हैं, एक्वेरियस की बात करते हैं। आज के दिन आ, घर के लिए अगर कोई महत्वपूर्ण सामान आप लेना चाहते हैं, कोई सब्सटैंशियल सामान अगर आप आज के दिन लेना चाहते हैं तो वो आज के दिन आप ले सकते हैं। कोर्ट कचहरी के मामलों में आज के दिन आपको फंसना पड़ सकता है, विवादों में आपको फंसना पड़ सकता है या कोई ऐसे विवाद में आपको फंसना पड़ सकता है जो कोर्ट कचहरी के लेवल तक एस्केलेट हो जाए। तो ऐसी कोई दिक्कत अगर आपको लग रहा है कि बन रही है तो उससे पहले ही आप खुद को कट ऑफ कर लीजिए। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है सात, शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है हरा यानी कि ग्रीन कलर। आखिरी राशि मीन राशि की बात कर लेते हैं, पाइसेंस की बात कर लेते हैं। आज के दिन आपका मन जो है वो थोड़ा सा अशांत रहने वाला है। प्रॉपर्टी में अगर स्पेसिफिकली आप निवेश करने का प्रयास कर रहे थे तो आज के दिन ऐसा ना करें, आपके लिए ज़्यादा लाभदायक नहीं होगा। लेकिन आय में वृद्धि के सोर्सेज जो हैं वो बनते हुए नजर आ रहे हैं। शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है तीन, शुभ रंग आपके लिए आज के दिन रहने वाला है पर्पल यानी कि बैंगनी कलर। तो इस तरीके का हाल जो है वो सभी राशियों का लेने वाला है। लेकिन उसी के साथ आपके लिए दिवाली की एक खास रेमेडी कौन सी रहने वाली है जो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा खुशियाँ, बहुत ज़्यादा धन संपत्ति जो है आकर्षित करेगी और माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद को भी आप पर और आपके पूरे परिवार पर हमेशा बनाए रखेगी। इस दिवाली, क्योंकि जब भी हम दिवाली सेलिब्रेट करते हैं हम अपने घर को अंदर से भी सजाते हैं और हम बाहर से भी बहुत सजाते हैं।
बाहर जब भी आप अपने घर के दिवाली के दिन अगर आप तोरण या फिर आप बंधनवार टांग रहे हैं तो ऐसा बंधनवार टांगिएगा, या फिर आप अगर खुद बना के टांग सकें तो वो बहुत ही अच्छा है। उसमें पान के पत्ते ज़रूर इनकॉर्पोरेट कीजिएगा। तो चाहे अगर आप बंधनवार बाहर से भी खरीद के ला रहे हैं तो उसमें दो पान के पत्ते आप एडिशनली ऐड कर दीजिए। घर पे अगर तोरण बनाते हैं पत्तों की तो पान के पत्तों को ज़रूर आपको उसमें ऐड करना चाहिए। ये शुभता का प्रतीक माने जाते हैं और इसी के साथ माँ लक्ष्मी को आकर्षित करते हैं, तो आपके घर में सुख और समृद्धि जो है वो हमेशा बनी रहती है। तो इस रेमेडी को आपको ज़रूर करना चाहिए। आशा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके राशिफल के साथ कल फिर से हाजिर होंगे हम इसी चैनल पे। आशा करती हूँ आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार, जय माता दी।